मम्मी, मेरा पेट दर्द हो रहा है।
हाँ बेटा, क्यों स्कूल में टिफिन के अलावा कुछ खाया था क्या?
हाँ, मेरा फ्रेंड केक लेके आया था।
कहाँ से लाया था वो केक? कुछ पूछा था आपने फ्रेंड से?
हाँ, उसकी मम्मी बाहर से लाई थी।
अच्छा बेटा, वो मैदे का केक होगा ना, इसलिए पेट दर्द हो रहा होगा। चलो कोई बात नहीं, आप चलो मैं आपको ल्यूकवार्म वाटर देती हूँ और उसके बाद आप थोड़ा रेस्ट कर लेना, आपको अच्छा फील होगा। सो फ्रेंड्स, ये है हमारे इंग्रेडिएंट्स आटे के केक के लिए। ये है हमारा की इंग्रेडिएंट आटा, ये है ऑयल, मैंने ऑलिव ऑयल लिया है, आप अपनी चॉइस से कोई भी रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं। इसमें मैं 3 अंडे यूज करने वाली हूँ। चीनी, जितना आटा लिया है 1 कप, उतनी ही चीनी भी ली है और उतना ही ऑयल भी लिया है। ये है अपनी चॉइस के ऊपर, आप इसमें जो टूटी फ्रूटी होती है वो भी यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये कलरफुल Choco Chips ली है। और उसके बाद ये है हमारा बेकिंग सोडा और ये हमारा एसेंस है जो हम यूज करेंगे खुशबू के लिए। सो ये है हमारे इंग्रेडिएंट्स। अब हम शुरू करते हैं इसका प्रोसेस। सो फ्रेंड्स, हम अब सबसे पहले लेंगे 3 एग्स और इनको तोड़ेंगे। और ये हमारे एग टूट चुके हैं। अब हम इनको बीट करेंगे। बीट करने के लिए मैंने ले लिया है ये पतीला। इस पतीले में मैं एग डालूंगी और एग बीटर से मैं इसको बीट करना स्टार्ट करूंगी। सो फ्रेंड्स, ये जो बैटर तैयार करने से पहले मैं अपना OTG pre heat कर दूंगी। ये मैंने प्री हीट इसको करना शुरू कर दिया है। ये स्टार्ट हो जाएगा तो जब मैं बैटर रखूंगी तो ये ऑलरेडी थोड़ा गर्म होगा ताकि इसको आगे बेकिंग में प्रॉब्लम ना करे। अब हम आ जाते हैं अपने प्रोसेस पे। अब मैं इसमें ऐड करूंगी शुगर और इसको वापस बीट करना स्टार्ट करूंगी। ये मैंने 1 कप शुगर ऐड कर दिया है। अब इसको मैं वापस बीट करूंगी।
अब इसको हम रख देंगे साइड में और अब हम ले लेंगे अपनी प्लेट। प्लेट में हमने पहले आटे को छन्नी से छान लेना है। अब इसी के साथ में मैं डाल लूंगी अपना Baking Powder, वो भी साथ में छन जाएगा। ये आप देख रहे हो कि जो मोटा आटा था वो साइड हो गया है और जो हमारा पतला आटा था वो इसमें आ गया है। फिर हम सेकेंड टाइम अपने आटे को छानेंगे। इसके बाद हम थर्ड टाइम फिर से आटे को छानेंगे। अब ये जो आटा है मैं इस मिक्सचर में मिक्स करूंगी और उसको वापस से ब्लेंड करूंगी। एक बार थोड़ा स्पून से इसको मिला लीजिए ताकि आटा आपके ऊपर ना उड़े और उसके बाद फिर वापस ब्लेंडर से इसको ब्लेंड करना स्टार्ट करिए, स्टार्ट हो जाता है। अब इसमें मैं ऐड करूंगी हमारा रिफाइंड ऑयल ऐड करूंगी। स्पैचुला से एक बार जो साइड में लगा है उसको आप सेंटर में कर लीजिए, सो that ये जो साइड में लगा है वो भी मिक्स हो जाए, वो इग्नोर ना हो। सो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये हमारा बैटर तैयार हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। ये जो रुक रुक के गिर रहा है ऐसी इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। इससे ये बहुत ही फ्लफी और अच्छा केक बनने वाला है हमारा। अब इसके बाद मैं ले लूंगी एक केक टिन, ये मेरे पास है। इसको मैं ग्रीस कर लूंगी ऑलिव ऑयल से। अगर आप चाहें तो यहाँ बटर भी यूज कर सकते हैं।
ये इस तरह से मैंने इसको चारों तरफ से ग्रीस कर लिया है। अब मैंने एक टिन के शेप का ही बटर पेपर कट कर लिया है जो मैं इसमें लगाने वाली हूँ। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप ऑयल के ऊपर थोड़ा सा आटा डस्ट कर लीजिए सो that आपका केक चिपके ना और इजीली बाहर आ जाए। अब हम अपना बैटर इसमें पोर कर देंगे। अब मैं इसको थोड़ा टैप कर लूंगी सो that ये इस तरह से सेट हो जाए और जितनी एयर बची हुई है वो बाहर आ जाए। अब ये हमारा सेट हो गया है। अब हम इसको डालेंगे ओवन में। सो फ्रेंड्स, अब मैं अपना OTG final setting करने वाली हूँ। ये मैं बेक पर लेके आ गई हूँ। अब मैं इसकी सेटिंग करूंगी 35 मिनट्स पे और इसका टेम्परेचर कर दूंगी 200 सेंटीग्रेड। अब मैं इसमें अपना केक रखूंगी और 35 मिनट्स के बाद आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। जो कलरफुल Choco Chips थी वो मैंने इसमें डाल दी है और अब ये जाएगा बेकिंग के लिए। अब मैं ये स्टार्ट करने जा रही हूँ। अब हम मिलते हैं ब्रेक के बाद। सो फ्रेंड्स, ये आप देख रहे हो कि केक हमारा रेडी हो गया है। अब मैं इसको निकालने वाली हूँ। सो फ्रेंड्स, ये मैंने इसमें टूथपिक डाला, अब निकाला। आप देख रहे हो कि टूथपिक बिल्कुल भी क्लीन है, बिल्कुल उसमें कुछ भी चिपका हुआ नहीं। सो फ्रेंड्स, ये है हमारा Atta Cake जो रेडी हो गया है और बहुत ही यम बनता है ये केक, बहुत टेस्टी बनता है।